Neware Tech classes.
चलो बच्चों नमस्कार, नेवर एक क्लास में आपका स्वागत है। आज हम आवेश से संबंधित जितने भी जो क्वेश्चन हैं एग्जाम में पूछे जाते हैं उनमें से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और कैसे मतलब ये कि किस टाइप के सीबीटी एग्जाम में फर्स्ट ईयर के सीबीटी एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे उनमें से हम देखेंगे कि किस टाइप से उनको सॉल्व किया जाता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, दो आवेश के मध्य लगने वाले बल की खोज किसने किया? मतलब ये है कि दो आवेश होते हैं, ठीक है। अब आवेश कुछ भी हो सकते हैं, पॉजिटिव पॉजिटिव भी हो सकता है, निगेटिव निगेटिव भी, कोई भी हो सकता है ऑप्शन, ठीक। या तो पॉजिटिव पॉजिटिव होता है या निगेटिव निगेटिव हो सकता है या पॉजिटिव निगेटिव हो सकता है। कोई भी आवेश, कोई भी दो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आवेश, उनके मध्य लगने वाले बल की जो खोज है वो किसने, तो इसमें से चार ऑप्शन दिए हुए हैं। चार ऑप्शन में से हमको कोई भी एक राइट आंसर होगा जो क्लिक करना है। थेल्स, पहला जो ऑप्शन है वो थेल्स, ये हो नहीं सकता, ठीक है। दूसरा ऑप्शन जो है वो कुलाम, ये भी आ, कुलाम। तीसरा ऑप्शन है बेंजामिन फ्रैंकलिन और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है कुलाम। कुलाम ने ही बताया था कि दो आवेश के मध्य लगने वाला जो आकर्षण या प्रतिकर्षण बल होता है, बल कार्य करता है, या तो आकर्षण बल कार्य, अट्रैक्शन फोर्स कार्य करेगा या रिपल्सन का फोर्स, मतलब यह है कि प्रतिकर्षण का जो बल है वो कार्य करेगा। तो कोई भी आवेश या तो पॉजिटिव पॉजिटिव हो सकता है या निगेटिव निगेटिव हो सकता है या पॉजिटिव निगेटिव हो सकता है या निगेटिव पॉजिटिव हो सकता है। मतलब ये है कि कोई भी आवेश हो सकते हैं, ठीक है। तो उनके मध्य लगने वाले बल से रिलेटेड जो कल्पना किया था वो किसने किया था, तो कुलाम नामक वैज्ञानिक, ये याद रखना है, कुलाम ने ही किया था, ठीक है। फिर दूसरा, धनात्मक और ऋणात्मक आवेश की खोज किसने किया? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि जो धन आवेश और ऋण आवेश की जो खोज है वो किस किस वैज्ञानिक ने धन आवेश और ऋण आवेश की खोज की थी, ठीक है। तो यहाँ तीन वैज्ञानिक के नाम दिए हुए हैं, तीनों में से कोई एक वैज्ञानिक का नाम हमको चॉइस करना है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है थेल्स, दूसरा गिलबर्ट और तीसरा बेंजामिन फ्रैंकलिन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो बेंजामिन फ्रैंकलिन, याद रखना है। बेंजामिन फ्रैंकलिन ये अमेरिका के वैज्ञानिक थे और इन्हीं ने, बेंजामिन फ्रैंकलिन एक ऐसे वैज्ञानिक थे जो धन और धनात्मक आवेश दो प्रकार के होते हैं बताया था उनने, धनात्मक और ऋणात्मक दो प्रकार के आवेश की गणना, मतलब यह है कि कल्पना की थी, एक धनात्मक और ऋणात्मक। और ये बेंजामिन फ्रैंकलिन नामक वैज्ञानिक, और ये वैज्ञानिक कहाँ के, तो बहुत ही फेमस और बहुत ही प्रसिद्ध वैज्ञानिक थे। ये जो वैज्ञानिक थे वो कहाँ के थे, तो बेंजामिन फ्रैंकलिन ये वैज्ञानिक थे अमेरिका, अमेरिका से बिलोंग करते हैं ये वैज्ञानिक। कहाँ से? अमेरिका। इनको कई अवार्ड मिले हैं, इनको मतलब ये है कि कई अलग अलग फील्ड में इन्होंने, सामाजिक फील्ड में और बहुत सारे फ़ील्ड में इन्होंने काम आ, काम किए, राजनीतिक में भी इनने बहुत मतलब ये है कि इनका ना माना जाना नाम होता हुआ करता था उस टाइम, ठीक है। तो बेंजामिन फ्रैंकलिन ने ही धनात्मक ऋणात्मक की खोज, ये चीज़ हमको याद रखना है। फिर उसके बाद में आवेश का प्रकाशन, ठीक है, आवेश का प्रकाशन, प्रकाशन मतलब होता है सामने आना, मतलब ये कि सब लोगों के पास, सब लोगों के पास आ जाना या उसकी बात पूरे पूरे वर्ल्ड में फैल जाना, ठीक है, उसे प्रकाशन कहा जाता है। तो आवेश का प्रकाशन जो हो, आवेश संबंधी जो शब्द है उसका प्रकाशन किस वैज्ञानिक ने? पहला ऑप्शन है थेल्स, दूसरा ऑप्शन है गिलबर्ट और तीसरा ऑप्शन जो है बेंजामिन फ्रैंकलिन, ठीक है। तो आवेश से संबंधित जो प्रकाशन किसने किया था? तो गिलबर्ट नामक वैज्ञानिक ने किया था और ये गिलबर्ट ब्रिटेन के वैज्ञानिक थे। कहाँ के थे? ब्रिटेन के वैज्ञानिक थे। और इन्होंने जब मतलब ये है कि ये जो वैज्ञानिक जब इससे संबंधित खोज कर रहे थे तो उस टाइम ब्रिटेन की जो महारानी, मतलब ये है कि जिसका राज था वो आ, मतलब <clears throat> उस महारानी के सामने ही ये मतलब ये कि ये खोज करे थे और वो महारानी बहुत ही फेमस थी। और आप <clears throat> जैसा कि आप एलिजाबेथ के नाम से जानते हो तो ये वैज्ञानिक जो हैं उन्हीं के टाइम पे ये काम करते थे और उसी टाइम से ये फेमस हुए थे। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, आवेश की खोज किसने किया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से ये क्वेश्चन आता ही एग्जाम में है, ठीक है, तो हमको बहुत ही आसानी से याद रखना है, ठीक है। आवेश की खोज किसने की थी? तो थेल्स नामक वैज्ञानिक, ये जनरली सभी को पता होगा कि थेल्स नामक वैज्ञानिक ने आवेश की खोज की थी या उसका अवधारणा, उसका पूरा कॉन्सेप्ट, ठीक है, आवेश के जो जनक के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। आधुनिक आवेश के जनक कौन थे? तो ये थेल्स नामक वैज्ञानिक आधुनिक आवेश के जनक के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। स्थिर विद्युत, स्थिर विद्युत की खोज किसने की? अगर स्थिर विद्युत से रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो स्थिर विद्युत की जो खोज है वो थेल्स नामक वैज्ञानिक ने ही ये किया था। स्थिर विद्युत की खोज किस वैज्ञानिक ने किया था? तो थेल्स नामक वैज्ञानिक ने स्थिर विद्युत की खोज किया था, ठीक है। स्थिर विद्युत उत्पादन किया जाता है रगड़, घर्षण करने से, रगड़ने से, ये भी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसके जो चार ऑप्शन है, चार में से कोई एक ऑप्शन हमको लगाना है, ठीक है। तो स्थिर विद्युत की जो खोज आ, मतलब उत्पादन किया जाता है वो घर्षण से भी किया जाता है, रगड़ के भी किया जाता है, मतलब ये भी दोनों इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। विद्युत के प्रकार होते हैं, स्थिर विद्युत, गतिशील विद्युत, मतलब यह है कि विद्युत कितने प्रकार की होती है, तो एक स्थिर भी होती है और गतिशील, दोनों प्रकार की विद्युत होती है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? ए बी दोनों इसका राइट आंसर होगा। I hope कि ये क्वेश्चन आपको समझ। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। जब कांच की छड़ को रेशम के कपड़े से रगड़ा जाता है, जब कांच की छड़ को रेशम के कपड़े से रगड़ा जाता है तो रेशम के कपड़े में कौन सा आवेश? रेशम की बात कर रहे हैं, रगड़ने के बाद की बात कर रहे हैं, रगड़ने के पूर्व की बात नहीं कर रहे हैं हम, रगड़ने के बाद, रगड़ने के बाद की बात कर रहे हैं। इसलिए क्या होता है कि इसका जो राइट आंसर होगा, जब कांच की छड़ को रेशम के कपड़े से रगड़ा जाता है तो रेशम के कपड़े में कौन सा आवेश आ जाता है? तो रेशम के कपड़े में ऋणात्मक आवेश आ जाता है। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा आईएमपी क्वेश्चन है, ये आईएमपी इसको आपको याद रखना है, ये आईएमपी क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो रेशम के कपड़े में कौन सा आवेश आ जाता है? तो धन ऋण आवेश आ जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। जब कांच की छड़ को रेशम के कपड़े से रगड़ा जाता है तो कांच की छड़ में कौन सा आवेश आ जाता है? तो इलेक्ट्रॉन की कमी होगी, सिंपल सी बात है। तो कौन सा धन, धनात्मक आवेश, कांच की छड़ में धनात्मक आवेश आ जाता है और रेशम के कपड़े में ऋणात्मक। तो ये क्वेश्चन इस टाइप से हमको सॉल्व करना है। I hope कि आपको ये क्वेश्चन ठीक है समझ आए।